इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे क्रेफील्ड टी टेन के दोस्तों आज के होने वाले मैच नंबर वन के बारे में। दोस्तों आज का मैच नंबर वन RRS और दोस्तों BBS टीम के बीच खेला जाएगा। यह मैच दोस्तों ध्यान रखिएगा दोपहर के बारह बज के पैंतालीस मिनट से स्टार्ट होगा, ठीक ना। इस मैच के रिगार्डिंग दोस्तों आपको इस वीडियो में दोनों टीमों का दोस्तों प्लेइंग इलेवन, साथ ही साथ दोनों टीमों के प्लेयर का रिकॉर्ड, अभी तक टूर्नामेंट में परफॉर्मेंस कैसा रहा है, साथ ही साथ दोस्तों रिकॉर्ड और अभी तक टूर्नामेंट में परफॉर्मेंस को ध्यान में रखते हुए स्मॉल लीग में दोस्तों आपका क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए, ग्रैंड लीग में दोस्तों आप किस प्लेयर पे रिस्क ले सकते हो, टोटल इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको इस मैच के रिगार्डिंग इस वीडियो में मिल जाएगा। तो दोस्तों यदि आप इस मैच में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, वीडियो पूरा वॉच कीजिएगा, वीडियो पहले समझिएगा, जो भी मैंने टीम दिया है उस टीम के साथ कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिएगा। यदि उसमें कोई भी प्लेयर नहीं खेलता है तो मैंने आपको दो तीन बहुत ही बढ़िया ऑप्शन प्रोवाइड किया है, यदि उनमें से कोई खेलता है तो डायरेक्ट दोस्तों आप उनके साथ रोटेट कर लेना, ठीक ना। एक्स्ट्रा प्लेयर को आप कंसीडर मत कीजिएगा। और कोई भी दोस्तों क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। और जो भी मैंने टीम दिया है यदि उस टीम में कोई भी चेंजेस करना होगा तो मैं पूरा कोशिश करूंगा टेलीग्राम पे आपको फाइनल कॉम्बिनेशन भी अपडेट करके प्रोवाइड कर दूं। तो आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। अब बात कर ले दोस्तों इस मैच के रिगार्डिंग हम लोग अपने गिव अवे क्वेश्चन के बारे में। तो दोस्तों इस मैच का जो मेरा गिव अवे का क्वेश्चन है, आपको दोस्तों बताना है इस मैच में दोस्तों सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट कौन प्लेयर देगा और दोस्तों कितना देगा। देखो दोस्तों कौन प्लेयर देगा इसका मैंने तीन ऑप्शन आपको वीडियो में ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है, तो आप लोग जो भी कमेंट करना वो तीन प्लेयर को लेके ही करना। ये मेरी तरफ से दोस्तों एक छोटा सा आपके लिए हिंट्स है, ठीक ना। गिव अवे का कमेंट कहाँ करना है तो नीचे दोस्तों कमेंट सेक्शन में करना है। सबसे पहले hashtag Sharma fantasy group use कीजिएगा, नीचे उस प्लेयर का नाम लिखिएगा और कितना फैंटेसी पॉइंट देगा वो लिखिएगा, ठीक ना। दो सौ रुपया का गिव अवे है तो आप लोग पार्टिसिपेट कीजिए और कोशिश कीजिए विन करने का। हाँ बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप लोग मेरे सब्सक्राइबर ज़रूर होने चाहिए, ठीक ना। तो यदि आप दोस्तों विन करो और सब्सक्राइबर ना हो तो दोस्तों आपको प्राइज़ नहीं मिलेगा। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे एक मेरे को हेल्प हो जाएगा कि यदि आपका कमेंट सही होगा तो यूट्यूब के द्वारा डायरेक्ट आपका जो आईडी होगा यूट्यूब आईडी उसका मेरे को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक ना। और गिव अवे विन करने का पूरा कोशिश कीजिए। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है जिसका मैंने ऑलरेडी आपको हिंट्स भी वीडियो में दे दिया है। अब बात करें दोस्तों हम लोग RRS और दोस्तों BBS के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से।
जहाँ पे दोस्तों आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेंगे जेड अब्बास का, जो दोस्तों आपके लिए देखो तो कॉम्बिनेशन में होने बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जेड अब्बास का दोस्तों अभी तक जितना परफॉर्मेंस रहा है, मैच भले ही कम खेले लेकिन आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस की है। और एडवांटेज दोस्तों क्या है कि आपको टॉप ऑर्डर में तो बैटिंग कर ही रहे हैं, साथ ही साथ आपको दो ओवर कंप्लीट सभी मैच में बॉलिंग कर रहे हैं और बैटिंग से ज़्यादा दोस्तों आपको विकेट से फैंटेसी पॉइंट दे रहे हैं। स्पिनर है दोस्तों, हमेशा विकेट टू विकेट बॉल करते हैं, बॉल को दोस्तों बहुत ज़्यादा ये फ्लाइट देते हैं, जिससे दोस्तों बैट्समैन मिस करता है और हमेशा बोल्ड हो रहा है। हमेशा दोस्तों प्रत्येक मैच में ये दो विकेट तीन विकेट ले रहे हैं, जिसमें एक तो बोल्ड इनका फिक्स रहता है, तो डेफिनेटली आप टीम में रख लेना। फिर नीचे दोस्तों आपको एम साकिब का ऑप्शन मिलेगा, जो दोस्तों फर्स्ट मैच में चार नंबर पे बैटिंग करने आए थे, जिससे दोस्तों टोटली फ्लॉप रहे थे। बट दोस्तों जो लास्ट मैच इन्होंने खेला है उसमें दोस्तों इन्होंने ओपन बैटिंग किया है और दोस्तों बैटिंग से आपको थर्टी प्लस स्कोर करके गए हैं। तो यदि दोस्तों फिर से ओपन बैटिंग करते हैं तो आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट ऑप्शन है। यदि ओपन नहीं करते हैं फिर दोस्तों आप ड्रॉप कर देना, ठीक ना। इस प्लेयर पे ध्यान रखिएगा। मैं जब आपको फाइनल प्लेइंग इलेवन प्रोवाइड करूंगा वहां पे आप देख लेना एम साकिब ओपन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। के कैलाश को दोस्तों मैं रखूंगा नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये नीचे बैटिंग करते हैं, जहाँ पे दोस्तों इनको बॉल बहुत ही कम मिलता है ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करने के लिए। अब बात करें बैटिंग सेक्शन तो दोस्तों एच जावेद आपके टीम में होने चाहिए। एच जावेद दोस्तों एक बढ़िया हार्ड हिटर बैट्समैन है, जो दोस्तों आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आएंगे। तीन मैच खेले हैं, जिसमें दोस्तों तीन मैच में एक मैच में फ्लॉप रहे थे, बट दो मैच में आपको परफॉर्म किए हैं और सिलेक्शन लेवल भी काफ़ी ज़्यादा हाई है, इसलिए मैं रख रहा हूँ। फिर नीचे दोस्तों ए सिंह, यार ए सिंह का मेरे को एक चीज़ कुछ समझ में ही नहीं आया। फर्स्ट मैच में बंदे ने ओपन बैटिंग किया, दो ओवर आपको कंप्लीट बॉलिंग किए और आपको दोस्तों 104 फैंटेसी पॉइंट दिए। बट जानते हो दोस्तों जो सेकेंड मैच इन्होंने खेला, इनका दोस्तों जो बैटिंग ऑर्डर है टोटली चेंज हो गया। बैटिंग दोस्तों इनको भेजा ही नहीं गया, टीम का दोस्तों तीन से चार विकेट गिर गया, तब भी दोस्तों ए सिंह बैटिंग करने नहीं आए। बॉलिंग दोस्तों दो ओवर किए थे, लेकिन उसमें भी आपको माइनस में पॉइंट दे के गए थे। पता नहीं दोस्तों, मे भी दोस्तों चोटिल हो या इंजर्ड हो, इसलिए ये बैटिंग करने नहीं आए थे। यदि खेलते हैं तो देखो टीम में तो हम लोग रखेंगे ही, बट कैप्टन भी सी मत कर देना, ठीक ना, क्योंकि दोस्तों यदि लास्ट मैच जै-, जैसा इन्होंने फिर से आपको धोखा दिया तो वो प्रॉब्लम कर जाएगा। फिर नीचे दोस्तों एम खान का ऑप्शन मिलेगा। यदि आप ऐसे कोई प्लेटफॉर्म पे खेलते हो जहाँ पे दोस्तों तीन बैट्समैन रखना कंपलसरी होता है, वहाँ पे दोस्तों आप एम खान को पिक कर लेना। यदि आप ऐसे कोई प्लेटफॉर्म पे खेलते हो जहाँ पे आप दो बैट्समैन के साथ भी जा सकते हो, वहाँ पे दोस्तों आप एम खान के जगह पे इधर से एम साकिब को रख लेना, यदि ओपन बैटिंग करे साकिब तो। फिर नीचे दोस्तों आपको के बरार का ऑप्शन मिलेगा। बैटिंग तो बहुत ही नीचे करते हैं, ऐसे एक मैच में बॉलिंग किए थे बट एवरेज सा दोस्तों मेरे को दिखे थे, इसी वजह से मैं अभी नहीं रख रहा हूँ। ट्राई करना हो दोस्तों आप जीएल में कंसीडर कर सकते हो। एन अख्तर दोस्तों बहुत ही नीचे बैटिंग करते हैं, इसलिए मैं इनको अभी कंसीडर नहीं करूँगा।
अब बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन, तो दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में ए चमर डेफिनेटली आपके टीम में होने चाहिए। कैप्टन बीसी भी दोस्तों आप कंसीडर कर सकते हो, आपको दो नंबर पे बैटिंग करने आएंगे, साथ ही साथ आपको दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करके देंगे। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से दोस्तों इनका परफॉर्मेंस अभी तक टूर्नामेंट में काफ़ी अच्छा रहा है। फिर नीचे आइएगा दोस्तों आपको एच खान का ऑप्शन मिलेगा। एच खान दोस्तों विकेट टेकर दोस्तों ध्यान रखना, बॉलर है और बैटिंग भी दोस्तों अच्छा कर लेते हैं। स्टिल बैटिंग से अभी तक टूर्नामेंट में बहुत अच्छा तो नहीं किए, पर ठीक है दोस्तों टीम में कंसीडर करके ही चलिएगा क्योंकि एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आपको ड्रॉप दोस्तों नहीं करना है इनके। फिर नीचे आइएगा दोस्तों तो आपको भी जीत का ऑप्शन मिलेगा। भी जीत के साथ दोस्तों देखो एक प्लस पॉइंट हमेशा आपको देखने को मिलेगा कि आपको ये बॉलिंग करके देंगे। बैटिंग बहुत ही नीचे करते हैं, बैटिंग से मे भी आपको बीस रन पच्चीस रन स्कोर कर दें यदि थोड़ा सा ज़्यादा इनको बॉल मिला खेलने के लिए, बट बॉलिंग से दोस्तों आप उम्मीद रखना कि आपको दो ओवर बॉलिंग करके देंगे, इसी वजह से मैं अभी इनको टीम में बैक कर रहा हूँ। फिर नीचे दोस्तों आपको बी उद्दीन का ऑप्शन मिलेगा। बी उद्दीन दोस्तों आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आएंगे, अच्छे प्लेयर है दोस्तों, बहुत बड़ा तो दोस्तों आपको स्कोर नहीं किए अभी तक टूर्नामेंट में, बट दोस्तों छोटा ही स्कोर किए और अच्छा खासा दोस्तों परफॉर्मेंस रहा है, इसी वजह से मैं इनको बैक भी कर रहा हूँ। फिर नीचे आइएगा दोस्तों तो आपको ए मोहम्मद का ऑप्शन मिलेगा। ए मोहम्मद दोस्तों आपको दो ओवर स्पिन बॉलिंग करके देंगे, अच्छे बॉलर है दोस्तों, बैटिंग बैकअप भी आपको प्रोवाइड करते हैं। बैटिंग से थोड़ा कम उम्मीद रखना क्योंकि रिसेंट मैचों में बैटिंग से उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा है। एज अ बॉलर दोस्तों मैं टीम में रख रहा हूँ क्योंकि मैं कंफर्म हूँ आपको दो ओवर ये बॉलिंग करेंगे। ए मैकारकी दोस्तों जीएल में कंसीडर करना, स्मॉल लीग में दोस्तों बहुत ज़्यादा रिक्सी हो जाएंगे आपके लिए। नीचे से दोस्तों और कुछ खास ऑप्शन तो नहीं है। ए देश पांडे खेलता है तो आप जीएल में डेफिनेटली इन पे ध्यान रखना, अच्छा प्लेयर है दोस्तों, बॉलिंग बैटिंग दोनों कर लेते हैं। अब बात करें बॉलिंग सेक्शन तो दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में एम मलिक डेफिनेटली टीम में लेके जाओ, because दोस्तों आपको डेथ में बॉलिंग करने आएंगे। ऐसे बॉलर है दोस्तों आपको किसी मैच में माइनस में भी पॉइंट देंगे तो किसी मैच में आपको दो विकेट एक ही ओवर में ले लेंगे, इस टाइप के बॉलर है। और रीजन क्या है दोस्तों, तो डेथ में डेथ में दोस्तों क्या होता है कि बैट्समैन आपके पीछे पड़ता है अच्छा खासा, और यदि दोस्तों कोई उतना खास बैट्समैन ना हो, तीन चार विकेट टीम का गिर गया हो, तो दोस्तों आपको आराम से विकेट मिल जाता है। तो वही है डेथ बॉलर को, इसलिए मैं हमेशा टी टेन में बैक करता हूँ। दस में से आठ मैच आपको वो विन करवा के ही देंगे। फिर नीचे आइएगा दोस्तों क्यू रहमान। अब देखो दोस्तों क्यू रहमान को मैं भले ही अभी टीम में रख रहा हूँ, लेकिन इन पे मैं रिस्क ले सकता हूँ क्योंकि क्यू रहमान आपको प्लस पॉइंट यही कि दो ओवर बॉलिंग करके देंगे। अदर कोई न्यू प्लेयर खेलता है इनके जगह तो दोस्तों आप उन्हें कंसीडर कर लेना, ठीक ना, क्योंकि क्यू रहमान पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे और इनके सामने दोस्तों बैटिंग करने कौन आते हैं, तो दोस्तों देखो क्यू रहमान BBS के प्लेयर है, तो इनके सामने टॉप ऑर्डर में ए समद होंगे। चाहे दोस्तों आप इधर से भी ले लो तो ए सिंह खेलता है तो ए सिंह, नहीं तो दोस्तों इधर से एम साकिब। That mean जो RRS का टॉप ऑर्डर बैटिंग है वो काफ़ी अच्छा बैटिंग है। और वहीं दोस्तों क्यू रहमान का भी परफॉर्मेंस देखो तो ऐसा नहीं है कि इन्होंने बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस कर दिया हो, तो इस प्लेयर पे आप रिस्क जरूर लेना यदि कोई भी न्यू प्लेयर खेलता है। एम खान का दोस्तों सच बताऊं तो इनका ओवर कट जाता है, दो ओवर आपको सभी मैच में ये बॉलिंग नहीं करते और तो इसी वजह से मैं अभी तो एम खान को टीम में नहीं रख रहा हूँ। आप चाहो तो ये रोटेशन कर सकते हो क्योंकि एम खान का सिलेक्शन काफ़ी ज़्यादा हाई जा रहा है, ठीक ना। फिर नीचे दोस्तों और भी प्लेयर देखें जो खेल जाए तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। मैं नाम बता दूं दोस्तों, एफ मियाकेल, इस प्लेयर पे ध्यान रखना, यदि खेलता है तो आप डायरेक्ट क्या करना, क्यू रहमान को ड्रॉप करना और इनको अपने टीम में कंसीडर कर लेना, ठीक ना। क्योंकि यदि ये प्लेयर खेलेगा तो आपको दो ओवर डेफिनेटली बॉलिंग करके देगा और दोस्तों क्यू रहमान से तो बहुत अच्छा बॉलर है। अब बात करें दोस्तों इस मैच के रिगार्डिंग हम लोग कैप्टन बीसी ऑप्शन, तो दोस्तों इस मैच में मेनली आप तीन प्लेयर पे ही फोकस रखिएगा, captain BC Z Abbas, S Ahmad और नीचे से दोस्तों एच खान। ये तीन प्लेयर दोस्तों इस स्मॉल लीग के सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेंगे जिनको आप कैप्टन बीसी कर सकते हो और ग्रैंड लीग में भी आप यही तीन को कीजिएगा। देखो ए सिंह को आप एक ग्रैंड लीग टीम में ज़रूर ट्राई करना, कुछ पता नहीं है ये क्या करेंगे, बॉलिंग तो करेंगे, बैटिंग कहाँ पे करने आएंगे, इसी वजह से मैं अभी स्मॉल लीग में नहीं कर रहा हूँ। स्मॉल लीग में दोस्तों क्वेश्चन मार्क है, ठीक ना। अभी के लिए मेरे जो कैप्टन रहेंगे दोस्तों जेड अब्बास और वाइस कैप्टन में एस अहमद के साथ जा रहा हूँ। और अभी के लिए दोस्तों आप लोग इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए। टॉस के बाद दोस्तों यदि इस टीम में सभी प्लेयर खेलते तो आप इस टीम के साथ चले जाना, कोई प्लेयर ना खेले तो जो मैंने एक्स्ट्रा ऑप्शन आपको दिए उनमें से यदि कोई प्लेयर खेलता है तो डायरेक्ट आप उसको टीम में रख लेना, ठीक ना। और मैं खुद भी कोशिश करूंगा कि फाइनल कॉम्बिनेशन आपको अपडेट करके टेलीग्राम पे शेयर कर दूं, तो आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इम्पॉर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले नेक्स्ट वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.